चले सबसे पहले 6th नवर कॉस्टन को देखते हैं तो यह कॉस्टन डारेक्ट आगे हैं आपके NCRT से और NCRT का मैं आपको स्क्रीन पे आपको दिखा देता हूँ यहां से सोर्स से आये हैं NCRT से क्लास 11 के NCRT से फोर्म के बारे में आप पूरे अच्छी से बताया गया है एक कवर हो गया यू आल गाइज डूइंग वेल तो आज सबसे पहले हम लोग डिसकस करेंगे कि जो UPSC का GS PAPER 1 का कॉस्टन आया 2023 में तो उसमें से पहले तो आप जान लेजिए इसमें वेटेज कितना था As we know that इसमें modern history रहता है ancient history रहता है and medieval history रहता है and geography, society or disaster management के portion रहते हैं ओके तो broadly हम लोग इसको 3 और 4 पार्ट में देख रहे हैं भी right now सबसे पहले देखिए modern history में modern history में हमें देखने को मिले है एक मिनिट रहे है modern history में यहां देख लेजे modern history में 35 question आये है 35 number के question आये है actually modern history में 2 question आये है और 35 number 2 question आये 10 mark के मतलब कि 2-2 page आपको लिखना होगा 1 question ठीक है यह complete analysis होने वाला है question कि source से आये है काँ से आये है काफी मेहनत लगा बनाने में तो इस वीडियो को like भी जरूर कर देजेगा geography के सबसे ज़्यादा बेटेज मिला है first geography में first number पर लखी क्यूंकि 100 number जो है geography से आये है और जिनका geography optional होगा उनको काफी advantage इसमें मिला होगा geography के 4 question आये है दस मार के and ये 4 question आये है 10 मार के और 4 question आये है 15 marks के तो ये 100 हो गया society के 75 तो जिसको sociology optional होगा उनको भी benefit होने वाला otherwise तो सभी GS के लिए पढ़ते ही है तो first is geography जिसमें सबसे ज़्यादा है है second is sociology and third is art and culture plus medieval से एक question आये है 10 marks के और एक question है 15 marks ठीक है so guys मैंने question को खोल लिया है जो GS paper 1 के question है तो देख लिजए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ total question 20 question थे time 3 hour right तो question कहा जाए तो moderate to easy level थे कुछ question hard थे कुछ यह जो एक 15 बाती जाए यह तो फे तो देंगे कुछ कुछ कुछ